सबसे पहला प्रश्न है कि अधिगम में आकलन किस लिए आवश्यक होता है? ग्रेड और अंकों के लिए, या फिर पृथक्करण और श्रेणीकरण के उद्देश्य को प्रोत्साहन देने के लिए, या जांच परीक्षण के लिए, या फिर प्रेरणा के लिए। तो अधिगम में आकलन आवश्यक होता है प्रेरणा के लिए। ओके, ऑप्शन डी इसका सही जवाब है। प्रश्न है कि सीखने के लिए आकलन किसको बढ़ावा देता है? तो सीखने के लिए आकलन अभिप्रेरणा को बढ़ावा देता है, या फिर जो आकलन किया जाता है वह अलग करने और रैंक देने के प्रयोजन के लिए किया जाता है, या फिर ग्रेड्स को पूरी तरह से महत्व देने पर बल देता है, या फिर विशिष्ट होता है और अपने आप में की गई आकलन गतिविधि है। तो जस्ट इससे पहले हमने प्रश्न देखा था, उसमें हमने देखा था कि आकलन जो किया जाता है अधिगम में वह आवश्यक इसलिए होता है क्यों कि प्रेरणा के लिए। ओके, प्रेरणा के लिए आवश्यक होता है। तो इसी तरह से इसका जवाब होगा कि आकलन क्या है भाई, अभिप्रेरणा को बढ़ावा देता है। ओके, आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि प्राथमिक स्तर पर मूल्यों की शिक्षा देने की सर्वोत्तम विधि कौन सी होती है? तो प्राथमिक स्तर पर मूल्यों को शिक्षा देने की सबसे अच्छी विधि होती है वो है कि अध्यापक के व्यवहार में मूल्य स्थापना की जाए। ओके, अगर अध्यापक के व्यवहार में मूल्यों की स्थापना है तब मूल्यों की शिक्षा देने की ये सर्वोत्तम तरीका हो सकता है। अगला प्रश्न है कि मूल्यों के वर्गीकरण में सम्मिलित क्या नहीं है? सबसे पहला विकल्प आध्यात्मिक मूल्य, या फिर येन केन प्रकारेण धनार्जन का मूल्य, या फिर नैतिक मूल्य, या फिर सांस्कृतिक मूल्य। तो मूल्यों के वर्गीकरण में शामिल नहीं है येन केन प्रकारेण धनार्जन का मूल्य। इसके अलावा आध्यात्मिक मूल्य, नैतिक मूल्य और सांस्कृतिक मूल्य, ये तीनों ही मूल्यों के वर्गीकरण में शामिल हैं। प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन है जो कि सतत और व्यापक मूल्यांकन के लिए नहीं है? तो सतत और व्यापक मूल्यांकन के लिए जो कथन इनमें सत्य नहीं है वो होगा कि यह एक विद्यालय आधारित मूल्यांकन होता है, सतत और व्यापक मूल्यांकन, या फिर यह विद्यार्थियों में तनाव को कम करता है, या फिर इसमें नंबरों के स्थान पर ग्रेड का प्रयोग होता है, या फिर इससे शिक्षकों पर बोझ बढ़ जाता है। तो इसमें सही कथन कौन सा नहीं है भाई सतत और व्यापक मूल्यांकन के संदर्भ में? वो है ऑप्शन डी कि इससे शिक्षकों का बोझ बढ़ जाता है। ओके, ये सत्य नहीं है। इसके अलावा कि ये एक विद्यालय आधारित मूल्यांकन होता है, बिल्कुल सही है। विद्यार्थियों में तनाव को भी कम करता है, बिल्कुल सही है, और उन्हें क्या है, प्रेरित करता है। ओके, और इसमें नंबरों के स्थान पर ग्रेड का प्रयोग होता है। अगला प्रश्न है कि विद्यार्थियों के सीखने में जो रिक्तियां रह जाती हैं उनके निदान के बाद क्या चाहिए?
सघन अभ्यास कार्य होना चाहिए, या फिर समुचित उपचारात्मक कार्य होना चाहिए, या सभी पाठों को व्यवस्थित रूप से दोहराना चाहिए, या फिर शिक्षार्थियों और अभिभावकों को उपलब्धि के बारे में बताना चाहिए। इसका सही जवाब होगा कि विद्यार्थियों के सीखने में जो रिक्तियां रह जाती हैं उनके निदान के बाद समुचित उपचारात्मक कार्य होना चाहिए। ओके, ऑप्शन बी इसका सही जवाब है। प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सी मूल्यांकन की प्रविधि है? सबसे पहला विकल्प प्रश्नावली, या साक्षात्कार, या मत सूची, या फिर ये सभी। तो मूल्यांकन की प्रविधि है ये सभी की सभी। ओके, प्रश्नावली, साक्षात्कार और मत सूची। प्रश्न है कि मूल्यांकन का उद्देश्य क्या होता है? बच्चे को उत्तीर्ण और अनुत्तीर्ण घोषित करना, या फिर बच्चों ने क्या सीखा ये सब जानना, या फिर बच्चे के सीखने में आई कठिनाइयों को जानना, या फिर उपरोक्त सभी। तो मूल्यांकन का उद्देश्य ये सभी होता है कि हम बच्चों को अनुत्तीर्ण और उत्तीर्ण घोषित कर सकें। ये जनरली सी बात है। ओके, जनरल सी बात है। मुख्य उद्देश्य रहता है यह जानना कि बच्चों ने अब तक क्या सीखा है और बच्चों के सीखने में कौन-कौन सी कठिनाइयाँ आई हैं, बच्चे कितना सीख पाए हैं। इसी के साथ-साथ मूल्यांकन या आकलन के द्वारा बच्चों को प्रेरित करना भी एक उद्देश्य रहता है, अभिप्रेरित करना भी एक उद्देश्य रहता है। प्रश्न है कि निर्देशन एवं अधिगम के बीच समानता है कि दोनों छात्र केंद्रित होती है, निर्देशन और अधिगम, या फिर निर्देशन और अधिगम दोनों ही विषय वस्तु केंद्रित हैं, या फिर ये दोनों पृष्ठ पोषण और पाठ्य विश्लेषण पर बल देते हैं, या फिर निर्देशन और अधिगम इनमें से कोई भी जो है इनके बीच समानता नहीं है। तो निर्देशन और अधिगम के बीच समानता ये है कि ये दोनों ही छात्र केंद्रित होती है। ओके, अगला प्रश्न है कि अनुदेशन का प्रणाली उपागम है शिक्षक केंद्रित, या फिर बाल केंद्रित, या फिर कक्षा कक्ष केंद्रित, या फिर समस्या केंद्रित। जैसे हमने ऊपर देखा निर्देशन और अधिगम, क्या क्या, निर्देशन और अधिगम, ये दोनों कैसे होते हैं भाई? ये दोनों होते हैं छात्र केंद्रित। और अनुदेशन की जो प्रणाली उपागम है ये होता है समस्या केंद्रित। कैसा? समस्या केंद्रित। तो इन तीनों में अंतर आप हमेशा याद रखें, कभी भी आपसे प्रश्न गलत नहीं होना चाहिए। निर्देशन और अधिगम छात्र केंद्रित होते हैं, तो वहीं पर अनुदेशन का प्रणाली उपागम जो है वो समस्या केंद्रित होता है।
प्रश्न है कि निर्देशन दिया जाना चाहिए कब? समस्या होने पर, या फिर विद्यालय जीवन में, या फिर विषय चयन के समय, या फिर आजीवन ये देते रहना चाहिए। तो निर्देशन मित्रों हमेशा आजीवन देते रहना चाहिए। ओके, अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस अनुदेशन सामग्री की अधिकता होती है? पाठ्यपुस्तक, कार्यपुस्तक, स्व अनुदेशन पुस्तिका या फिर संसाधन इकाई। तो अनुदेशन सामग्री जिसकी अधिकता होती है वो है संसाधन इकाई। प्रश्न है कि विद्यार्थी और शिक्षक के बीच की एक संवादात्मक प्रक्रिया जो उनके सीखने के वातावरण में बदलाव लाती है वो कौन सी है? मूल्यांकन, आकलन, या फिर ये दोनों ही, या फिर इनमें से कोई नहीं। ध्यान दीजिएगा, इस तरह के काफ़ी प्रश्न हमने इस वीडियो में देखे। प्रश्न है कि विद्यार्थी और शिक्षक इन दोनों के बीच की एक संवादात्मक प्रक्रिया जो उनके सीखने के वातावरण में बदलाव लाती है वो कौन सी है? मूल्यांकन और आकलन, ये दोनों ही। हमने इससे ऊपर एक प्रश्न देखा था कि मूल्यांकन, मूल्यांकन से क्या होता है भाई? मूल्यांकन से हम ये पता लगाते हैं कि बच्चा उत्तीर्ण हुआ या अनुत्तीर्ण हुआ, ये घोषित करते हैं, और ये जानते हैं कि बच्चों ने अब तक क्या सीखा, और ये भी जानते हैं कि बच्चों के सीखने में कौन-कौन सी कठिनाइयाँ आई हैं, कितनी कठिनाइयाँ आई हैं। ओके, और आकलन बच्चों को क्या है, प्रेरित करता है, अभिप्रेरित करता है कुछ सीखने के लिए। अगला प्रश्न है कि अधिगम का शिक्षा में योगदान क्या होता है? सबसे पहला विकल्प कि व्यवहार परिवर्तन में, या फिर नवीन अनुभव प्राप्त करने में, या समायोजन में, या फिर उपरोक्त सभी। तो अधिगम का शिक्षा में योगदान इन सभी में होता है, व्यवहार परिवर्तन में भी, नवीन अनुभव प्राप्त करने में भी और समायोजन में भी। प्रश्न है कि सतत और व्यापक मूल्यांकन किस पर बल देता है? हमेशा याद रखें, सतत और व्यापक मूल्यांकन जो होता है वो सीखने को किस प्रकार अवलोकित, रिकॉर्ड और सुधारा जाए इस पर बल देता है। किस पर? कि सीखने को आप किस तरीके से सुधार सकते हैं, उसके रिकॉर्ड के बारे में और उसे अवलोकित करने के बारे में बल देता है। ओके, अगला प्रश्न है कि निम्न में से कौन सा लक्षण है जो किसी मापक उपकरण के लिए सर्वाधिक वांछनीय है? तो इनमें से विश्वसनीयता एक ऐसा लक्षण है जो मापक उपकरण के लिए सर्वाधिक वांछनीय है। प्रश्न है कि थर्स्टन तथा लिकर्ट निम्न में से किसके मापन से संबंधित हैं? तो थर्स्टन और लिकर्ट ये दोनों संबंधित हैं अभिवृद्धि के मापन से।
प्रश्न है कि उत्सुकता परीक्षण निम्न में किसका घटक है? तो उत्सुकता परीक्षण सृजनात्मकता का घटक होता है। प्रश्न है कि निम्न में से कौन सा सतत और व्यापक मूल्यांकन का भाग नहीं हो सकता है? तो सतत और व्यापक मूल्यांकन का भाग नहीं है, वो है अभिभावक शिक्षक बैठक। ये सतत और व्यापक मूल्यांकन का भाग नहीं है। इसके अलावा संचित अभिलेख, दत्त कार्य और एनेक्डोटल रिकॉर्ड, ये सभी सतत एवं व्यापक मूल्यांकन के भाग हैं। तो मित्रों, इस वीडियो में मात्र इतने ही प्रश्न। बने रहिएगा आगे आप tez education के साथ और सभी क्लासेस के पीडीएफ प्राप्त करने के लिए आप हमारा व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन करें तथा निःशुल्क टेस्ट सीरीज़ के लिए आप हमारी website Tez education dot net visit करें।